Good morning students. Today we will study about impurities in water and purification of water of lesson 3. Impurities in water, ठीक है ना, वाटर में जो भी अशुद्धियाँ होती हैं उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो the water in wells and rivers is impure due to insoluble impurities which can be seen. Water जैसे कि वेल्स हो गया, रिवर्स हो गया, ठीक है, वो इम्प्योर होते हैं, अशुद्ध होते हैं। क्यों? इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज़, अघुलनशील जो अशुद्धियाँ होती हैं उसके कारण वो अशुद्ध होती हैं, इम्प्योर होती हैं, जिसे हम देख सकते हैं, मतलब जो दिखाई दे सकता है, ठीक है ना, जो इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज़ होती हैं। Soluble impurities which can be seen and disease causing germs. Soluble impurities मतलब कि जो घुलनशील होते हैं, जो घुल गए रहते हैं, ठीक है, तो वो हमें नहीं दिखाई दे, दे सकते हैं, ठीक है। और डिजीज़ कॉजिंग जर्म्स और, अ, बीमारी, अ, बीमारी पैदा करने वाले जर्म्स भी होते हैं उनमें, ओके, जो, अ, बीमारी पैदा करते हैं वो जर्म्स भी होते हैं, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर, वाटर का शुद्धिकरण कैसे करते हैं। To separate insoluble impurities let water stand for some time. Insoluble impurities मतलब मीन्स मैंने बताया आपको अघुलनशील जो इम्प्योरिटीज़ हैं, अशुद्धियाँ हैं, उसको अलग करने के लिए आपको वाटर को कुछ समय के लिए स्टैंड करके रखना होगा, ठीक है। Impurities that are heavier than water will settle at the bottom of the water leaving it clear. This is called sedimentation. तो जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो वाटर से थोड़ा हैवी होते हैं क्योंकि वो इनसॉल्यूबल होते हैं, घुलने वाले तो है नहीं वो, तो उसकी वजह से वो हैवी होते हैं, भारी होते हैं और वाटर के तली पर जाके बैठ जाते हैं, ठीक है। इसे क्या होता है कि जो ऊपर वाला वाटर हो जाता है वो क्लियर हो जाता है, तो इसे ही हम कहते हैं सेडिमेंटेशन, ठीक है। और साधन भी बोल सकते हैं हम इसको। एंड फिगर 3.8 में आप देख ही सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। Now slowly, now slowly pour, pour out this clear water into another vessel. This is called decantation. अब आपको धीरे धीरे, ठीक है, इस क्लियर वाटर को, ठीक है, इस साफ, अ, पानी को, जो क्लियर वाटर को आपको दूसरे बर्तन में, ठीक है, आपको निकाल लेना है, उसमें दूसरे बर्तन में उसको डाल देना है। तो तो इसी प्रोसेस को हम डिकेंटेशन कहते हैं, निस्तारण या फिर निथारना कहते हैं। मीन्स धीरे धीरे अनदर वेसल में, दूसरे बर्तन में उसको, उस क्लियर वाटर को डाल देना, ठीक है? डिकेंटेशन होता है ये। फिगर 3.8 में मैं आपको दिखाता हूँ। 3.8 में सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन कैसे हो रहा है, अवसादन और उसका निस्तारण, निथारना कैसे हो रहा है। जैसे कि ये हुआ आ, ये ये जो वाटर है, ठीक है, वो इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज़ हैं, उसको हमने वाटर को कुछ समय के लिए हमने ऐसे ही लीव कर दिया, छोड़ दिया है, स्टैंड रहने दिया है, ठीक है। तो जैसे क्या है कि देखिए आप यहाँ पर जो उसके जो इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज़ हैं वो उसके बॉटम में क्या हो जाते हैं, बैठ गए हैं, ठीक है। अब उसको हम क्या करेंगे कि अनदर वेसल में, दूसरे बर्तन में उसको हम डाल दे रहे हैं, ठीक है, निकाल ले रहे हैं। तो यही हो जाता है डिकेंटेशन, और ये है, ये है सेडिमेंटेशन और ये डिकेंटेशन, ठीक है। क्लियर वाटर को दूसरे बर्तन में हम डाल देते हैं। Another process of purification is filtration. एक अनदर प्रोसेस भी है फिल्ट्रेशन, ठीक है, जो कि फिगर 3.9 में है। मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ, ये है 3.9, ठीक है। ये फिल्टर हो रहा है, ठीक है, फिल्टर पेपर लगाकर, ठीक है, एक आ, फिल्टर पेपर लगाकर आपको, और जो आ, क्या बोलते हैं ये आ, जो डर्टी वाटर है, ठीक है, जिसमें इम्प्योरिटीज़ हैं, ठीक है, उसे आ, फिल्टर पेपर के थ्रू, ठीक है ना, आ, दूसरे बर्तन में हम उसको छान ले रहे हैं, तो वो क्लियर वाटर आपको मिल जा रहा है, ठीक है। तो यही है फिल्ट्रेशन, मतलब जो आ, गंदा पानी होता है, ठीक है, डर्टी वाटर जो होता है, उसको जब हम फिल्टर पेपर से छान लेते हैं तो वो क्लियर वाटर, क्लियर वाटर हमको मिल जाता है, ठीक है। ये फिल्ट्रेशन हुआ, यहाँ से हम पढ़ रहे थे। तो फिल्ट्रेशन जो है वो अनदर प्रोसेस है, ठीक है ना, प्यूरिफिकेशन का। At home while pouring tea you filter it through a strainer. हम घर पे जब हम चाय को, चाय बनाते हैं तो चाय को जब हम दूसरे कप में या किसी में निकालते हैं, उसको डालते हैं, तो हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं, हम स्ट्रेनर का यूज़ करते हैं, ठीक है, छन्नी या फिर छानने वाला जो होता है उसका यूज़ करते हैं। You could also use a clean piece of cloth. आप एक क्लीन पीस, कपड़े का टुकड़ा भी, साफ कपड़े का टुकड़ा भी यूज़ कर सकते हो आप क्लीन करने के लिए, फ़िल्टर करने के लिए। In school laboratories, students use filter paper to remove insoluble impurities from in liquids.
स्कूल लेबोरेटरीज में स्टूडेंट जो क्या होते हैं फ़िल्टर पेपर का यूज़ करते हैं लिक्विड से इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करने के लिए, ठीक है। Similarly water on the surface of the earth gets filtered when it passes through layers of soil to become underground water. अब आप ये देखिए कि जो अर्थ सरफेस अर्थ सरफेस पे, ठीक है, जो ज़मीन ज़मीन के ऊपर जो पानी रहता है, ठीक है, वो फिल्टर हो जाता है जब वो सॉइल का जो लेयर होता है, ठीक है ना, लेयर बाय लेयर जो होता है सॉइल का, तो उससे जब वो गुजरता है, ठीक है, तो वो ज़मीन के नीचे चला जाता है, ठीक है, तो वही होता है अंडरग्राउंड वाटर बन जाता है वो, ठीक है, मतलब भूमि के नीचे का पानी बन जाता है जो कि क्लियर होता है। यहाँ से पढ़ेंगे हम। This is why this water is mostly safe and fit for drinking. इसलिए इस कारण ये जो वाटर होता है अधिकतर सेफ और फिट होता है हमारे पीने के लिए, ड्रिंकिंग के लिए। Though we can obtain clear water by this methods. हालाँकि इस जो आ, इन तरीक़ों से हम वाटर को प्राप्त कर सकते हैं, क्लियर वाटर को प्राप्त कर सकते हैं, बट वाटर में स्टिल कंटेन जर्म्स, लेकिन फिर भी इसमें जर्म्स हो सकते हैं, कीटाणु हो सकते हैं, and be unfit for drinking, और ये पीने के लिए अनफिट हो सकता है, ठीक है। So we must purify the water to make it safe for drinking. इसलिए हमें वाटर को पीने के लिए सेफ बनाने के लिए इसको प्यूरिफाई करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो यहाँ से हम देखेंगे कैसे उसको हम प्यूरिफाई कर सकते हैं। Chemicals like chlorine are used to kill germs at the water works of a city. Chemicals का यूज करते हैं जैसे कि क्लोरीन, जर्म्स को मारने के लिए, कीटाणु को मारने के लिए, जहाँ पर जिस सिटी में वाटर वर्क्स होते हैं, मतलब जहाँ से वाटर सप्लाई होता है, ठीक है ना, जलघर जो होता है जहाँ से वाटर सारी जगह सप्लाई होता है। तो the process of adding chlorine is called chlorination. तो आ, वो प्रोसेस जिसमें क्लोरीन को ऐड किया जाता है तो उसे हम कहते हैं क्लोरीनेशन, ठीक है, क्लोरीन का यूज करना। Bleaching powder also kill germs in water, और ब्लीचिंग पाउडर का यूज भी हम जर्म्स को मारने के लिए करते हैं, कीटाणुओं को मारने के लिए। The water from a well can be purified using potassium permanganate. तो हम आ, वेल से जो वाटर हमें आ, मिलता है, जो भी वेल का जो वाटर होता है, ठीक है, उसको हम प्योरीफाई कर सकते हैं। क्या यूज़ करके? पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है, उसमें हम पोटेशियम परमैंगनेट डालकर हम वेल का जो वाटर होता है, ठीक है, उसे हम प्योरीफाई कर सकते हैं, ठीक है, तो फिर वो पीने के लिए फिट होगा। The safest method for the safest method of purifying water is to boil it as boiling destroys germs. और सबसे सेफेस्ट, ठीक है, मेथड है, पता है क्या है वाटर को प्योरीफाई करने का? बॉयल करना उसको, ठीक है, बॉयल करके आप उबाल कर पी सकते हो, सबसे सेफेस्ट मेथड है, सारे जर्म्स मर जाते हैं उसमें। और हाँ, सारे जर्म्स मर जाते हैं उसमें, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। We can also use a water filter for cleaning water. हम वाटर फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हैं वाटर को क्लीनिंग करने, वाटर को क्लीन करने के लिए, पानी को साफ़ करने के लिए। It is important to store and handle water properly. ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है वाटर को स्टोर करना और अच्छे तरह से उसको हैंडल करना, ठीक है ना, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। It must be kept in covered vessels which are clean regularly. तो हमें वाटर को हमेशा कवर्ड वेसल्स में, मतलब ढक ढके जिस बर्तन में हम वाटर को रख रहे हैं वो बर्तन ढका हुआ होना चाहिए, ठीक है ना, ढके हुए बर्तन में हमें आ, रखना चाहिए वाटर को, और उस और उस वेसल्स को, ठीक है, उस बर्तन को रेगुलरली साफ करते रहना चाहिए। The vessel used for taking out water from the container must also be clean. और वेसल, जिस वेसल का यूज आप कर रहे हो वाटर को निकालने के लिए, ठीक है, उस कंटेनर से जिस कंटेनर में वाटर रखा हुआ है, तो, तो वो वेसल भी, ठीक है, क्लीन होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए। जिस बर्तन से आप पानी को निकाल रहे हो, जिसमें पानी रखा हुआ है, तो जो निकालने वाला वेसल है, बर्तन है, वो उसे भी क्लीन होना चाहिए। Thank you.